हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which needle is generally use for routine blood draws. आपको पूछा जा रहा है वो कौन सा नीडल है जिसका इस्तेमाल किया जाता है जनरली रूटीन ब्लड ड्रोज के लिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 21 gauge needle. ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 2, which needle is used for blood collection from infant. Infant से blood collection करने के लिए हम लोग कौन से नीडल का इस्तेमाल करते हैं, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा 25 gauge needle. ठीक है, ये 25 gauge needle का इस्तेमाल करते हैं इन्फेंट से blood collection के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, which needle gauge is most preferred for blood transfusion. Blood transfusion के लिए मोस्ट प्रीफर्ड कौन से गेज का नीडल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 16 gauge needle. चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। Which gauge needle is use for insulin injection and blood glucose testing. Blood glucose testing और इंसुलिन इंजेक्शन के लिए हम लोग कितने गेज के नीडल का इस्तेमाल करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 31 gauge needle. चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है, what is the thinnest needle size. Thinnest needle size के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 32 gauge needle. ये जो 32 gauge needle है ये लगभग हमारे दो हेयर स्ट्रैंड्स जो होंगे उसके बराबर ये है। क्वेश्चन नंबर 6 है, what is the smallest needle to draw blood. और ब्लड को ड्रॉ करने के लिए सबसे छोटा सा नीडल कौन सा हो सकता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 25 gauge needle. यदि हम 26 या इससे अबव यदि हम जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगा कि जो हमारे ब्लड सेल्स होंगे वो डैमेज हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 7 हमारा है, how long is the typical needle. जो टिपिकल नीडल का साइज है वो कितना होगा, तो उसका लेंथ हो जाएगा 1 से 1.5 इंच। ठीक है, यानी option C is the right answer, 1 to 3/2 inch. Question number 8 है हमारा, the higher the gauge the smaller the. यदि गेज हायर होता है तो जो स्मॉलर होगा, क्या स्मॉलर होगा, तो lumen, ये जो lumen है वो नैरोअर होता जाएगा। ठीक है, जैसे ही गेज के गेज की संख्या बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 है, which way should the bevel face. जो बेवल का फेस है वो किधर होना चाहिए, तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए फेसिंग अप, यानी बेवल का जो फेस है वो अप होना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं अब।
What is the lumen, पूछा जा रहा है lumen क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A the external hollow space of the needle. जो एक्सटर्नल होलो स्पेस होता है नीडल का उसको हम लोग बोलते हैं lumen. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं। The bevel, bevel जो है वो कहाँ होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा the slanted part at the end of the needle. जो स्लैंटेड पार्ट होता है नीडल के एंड में वो हमारा है बेवल। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं। वेयर इज द हब, अब पूछा जा रहा है हब कहाँ पे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द प्लास्टिक पार्ट। जो प्लास्टिक पार्ट होता है वो हब होता है। जब आप कलेक्शन कर रहे होते हैं तो वहाँ पे आपको जब सही इंसर्ट करते हो आप तो आपको हब में जो है ब्लड आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 13 है the long cylindrical portion of the needle. जो लॉन्ग सिलेंड्रिकल पोर्शन है नीडल का उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A shaft. Question number 14 है what colour is an 18 gauge needle. 18 gauge needle का कौन सा कलर होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्रीन कलर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 ये हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है, चलिए इसको देख लेते हैं। What colour is an 22 gauge needle, तो 22 गेज नीडल का कैसा कलर होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्लू।